नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर एलटी हिंदी का। ये पेपर हुआ है 15 दिसंबर को 2020 को। हाँ, तो चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है। फर्स्ट है, मुक्तिबोध की मृत्यु उपरांत सामने आई पुस्तक कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी कि चांद का मुंह टेढ़ा होना और भूरी भूरी खाक धूल। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉरेन हेस्टिंग का सांड कहानी के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उदय प्रकाश इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचार्य हरीशचंद्र को नरकवि की संज्ञा किसने दी? तो इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है, मुझे इसका आंसर नहीं आता, तो इसके लिए सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्र बंधु इनमें से कौन नहीं है? मिश्र बंधु इनमें से कौन नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी कृष्ण बिहारी मिश्र इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इतिहास साहित्य इतिहासकार ने आदिकाल को बीजोपन काल का नाम दिया? तो इसका राइट आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन दिन कुछ लोग बहुत पुस्तकें में कौन सा विशेषण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी संख्यावाचक विशेषण इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसकी लाठी उसकी भैंस में कौन सा सर्वनाम है? तो इसमें है संबंधवाचक सर्वनाम, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारक के कितने भेद होते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आठ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से महाप्राण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि की वाणी का डिक्टेटर किसने आ, कबीर को सॉरी कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज राशि की नायिका निम्न में से कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी संयोगिता इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विवेदी युग की प्रमुख काव्य भाषा कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी खड़ी बोली इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए चौरासी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी भामह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, व का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दंतोष्ठ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित व्यंजन में संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी क्ष, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मानव परस्पर विचार विनिमय करता है उसको समष्टि रूप से भाषा कहते हैं, परिभाषा किसने दी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बाबूराम सक्सेना ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो आर्य समाज की स्थापना की है स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, छत्रसाल दशक काव्य के कवि कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए भूषण, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शोक, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, रस निपत्ति की अभिव्यक्ति परक व्याख्या करने वाले हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी अभिनव गुप्त, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु की बालबोधिनी पत्रिका का संबंध किससे था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बच्चों और स्त्रियों से, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उदंत मार्तंड, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, साहित्यालोचन किसका आलोचना ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी श्याम सुंदर दास का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रकृति के सुकुमार कवि माने जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है सुमित्रानंदन पंत। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कामायनी महाकाव्य की रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जयशंकर प्रसाद, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, तितली व कंकाल उपन्यासों के उपन्यासकार कौन है? तो इसका राइट आंसर है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं है, तो इनमें से कौन सी नहीं है? वो है वनाष्टक, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, श्रीधर पाठक को रचना नहीं है की रचना नहीं है, तो इनमें से श्रीधर पाठक की रचना नहीं है, वो है वैदेही वनवास, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मावत को ट्रेजेडी किसने माना? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी विजयदेव नारायण शाही ने, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्मल वर्मा को कौवे और काला पानी कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? तो निर्मल वर्मा की जो कौवे और काला पानी कहानी की पत, कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? ये हुई है हंस पत्रिका में प्रकाशित, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, सही कालक्रम छांटिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, परख सुनीता त्यागपत्र कल्याणी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कमलेश्वर को कितनी पाकिस्तान उपन्यास पर 2003 का कौन सा पुरस्कार मिला? तो कमलेश्वर की कितनी पाकिस्तान उपन्यास पर 2003 का कौन सा पुरस्कार मिला? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, साहित्य अकादमी पुरस्कार। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ललितादित्य उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वृंदावन लाल वर्मा। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रेम की पीर के कवि माने जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, घनानंद। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, आजीवन शब्द में कौन सा समास है? तो आजीवन शब्द में है अव्ययी भाव समास। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निमन दोहा किसने लिखा? नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, आदि कली हो सो बंधियो, आगे को हवाल। तो इसका राइट आंसर है option A Bihari. Okay, next question है, महादेवी वर्मा को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यामा पर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीली अप्सरा और चाबुक नामक रचनाओं के रचनाकार है। तो इसका राइट आंसर है option D Suryakant Tripathi Nirala. Next है, तुलसी गंग दुवो भये सुकविन के सरदार किसकी पंक्ति है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी भिखारी दास। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचंद्र शुक्ल ने कितनी पुस्तकों की दृष्टि में रखकर आदिकाल का नामकरण किया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बारह। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्न में से उर्दू के प्रतिष्ठित शायर कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ऑप्शन बी इंशा अल्लाह खान। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, चारों चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जलथल में, स्वचांदनी बिछड़ी हुई है अवनी और अंबर तल में, किसकी पंक्ति है? तो ये पंक्ति है जयशंकर प्रसाद की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस सिद्धांत का संबंध अरस्तु से नहीं है? तो अरस्तु से जो सिद्धांत का संबंध नहीं है इनमें से, वो है संप्रेषण सिद्धांत। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलिये एकांकी किसकी है? तो ये एकांकी है उपेंद्रनाथ अशक की। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी का प्रथम रेडियो नाटक था, तो इसका राइट आंसर है शकुंतला। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कालक्रमानुसार सही उत्तर का चयन कीजिए, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अंधेर नगरी अनग अंजना चंद्रगुप्त। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारतेंदु का प्रथम मौलिक नाटक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी वैदिक हिंसा हिंसा न भवती। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, शब्द और स्मृति कृति के लेखक हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी निर्मल वर्मा, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेती के फूल किस विधा की रचना है, तो ये है निबंध। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, छप्पन तोले का करधन किस विधा की रचना है, तो ये है कहानी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से अघोष महाप्राण का सही विकल्प चुनिए, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी श श स। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अल्प की उत्तरावस्था का सही विकल्प चुने, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अल्पतर, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स का उच्चारण स्थान छांटिए, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दंत। नेक्स्ट है, अर्धनारीश्वर निबंध किसका है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दिनकर का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सही विकल्प चुनिए, तो इनमें से सही विकल्प कौन सा है? सही विकल्प है ऑप्शन ए भगंदु चिंता इत्यलम कितनी नावे में कितना वार। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, द्विवेदी युग की समय सीमा क्या मानी जाती है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस ईस्वी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिवृत्तात्मकता किस युग की विशेषता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी द्विवेदी युग, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कामायनी के अंतिम सर का नाम क्या है, तो इसका राइट आंसर है option B Anand. First part में हम सिक्सटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और next sixty question part two में डिस्कस करेंगे। टोटल इसमें वन ट्वेंटी क्वेश्चन है। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.